प्रदेश के हाई स्कूल परिक्षा परिणामों की प्रदेश प्राविने सूची में बेतुल जिले के भी तीन चात्रों ने जगा बनाई हैं। इनमें साथवे स्थान पर बेतुल के शास की उत्करश्ट विद्याले के दो और नौवे स्थान पर मुल्दाई के शास के हाय सेकेंडरे स्कूल की एक एक छातरा शामिल है। तीनों ही टॉपर मध्यमवर्गे परिवारों से है जिरों रेक कड़ी मेहनत और सीमित संसादन और कोरोना संक्रमन की खौफ के बीच ये उपलब्दी हासिल की है। चास के हाय स्कूल की छातरा शामिल है। वही साथवी ही रेंक पर आए यश इंगले की पिता का फूटफेर का विवसाय है और वो स्वाटफेर इंजिनियर बनाना चाहते हैं। याश ये बताईए कि आज जो आपने उपलब्दी हासिल की है इसके लिए किस तरह से मेहनत कर रहे हैं। मैंने तो सर सुरू से स्टड़ी मतलब जब से मतलब अपरेल से मैनत करना चालू कर देखते हैं। पड़ाई में स्पेस आई हो या आर्थिक समस्या है या कभी है। कि आपने कोई चीज मांगी होना मिली हो गए तो बहुत से लोग बोल रहे थे कि इंग्लिश का हो जाएगा हिंदी का रह जाएग तो बहुत वह लग रहा था कि कई एक्जाम्स ना हो तो परसंटेज पर फेक्टना पड़े लेकिन फिर आया कि चारी सब्जेक्स कि चार सब्जेक्स के निकालेंगे तो चारों के परसंटेज देंगे तो उत्ती कोई टेंशन नहीं थी लेकिन फिर भी था कि दो एक्दाम्स मिस हो गए कोई कमी रह गई और अच्छे की उमीद थी आपको हाँ मैं चाहती थी कि मतलब जो अभी ये तीन परसंट मेरे रह ग तो अच्छी बताओ तो मैं ऐसे मतलब लगातार नहीं पढ़ सकती 5-6 घंटे फिर भी मैं मतलब ब्रेक लेक लेके पढ़ती थी तो मैं कभी आदे घंटे मोबाइल चला लेती थी या कुछ भी मूर्फ्रेश करने के लिए तो वही मतलब हमारा स्कूल 5 बज़े तक के रहता याद करना है तो मैं सुबह करती थी मैं को मतलब शाम को याद नहीं होता था तो मैं सुबह 5-6 बज़े तभी टाइम मुझे लगे उठने के लिए मैं उठ जाती थी और सारा प्रिपेर करती थी और संडे वंडे जैसे कोई छुटी आती थी तो भी मिनिमम दो या धाई घं परती थी उससे दादा कुछ नहीं परती थी हर साल की तरह इस बार भी मध्यम वर्गे परिवारों और सरकारी स्कूल के बच्चों की उपलब्दी ने ये साबित कर दिखाया है कि चमचमाते निजी स्कूलों की भारी बरकम फीज केवल दिखावा है जबकि मैनत ही सफलता क का अस्क्री मांत्र होती है